अब हम देखते हैं कि जो हमारे भारत में कौन-कौन सी नगरी बस्तियां हैं, जिस प्रकार हमारे देश की जो जनसंख्या है, वो अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग निमास करती, कहीं पर सगन जनसंख्या है, कहीं बहुत विरल जनसंख्या देखने को मिलती है, उसी प् बस्तियों के वित्रण में भी हमें असमानता देखने को मिलेगी कहीं पर बहुत अधिक नगरी बस्तियां मिलेंगी कहीं पर कम नगरी बस्तियां होंगी कहीं पर बिल्कुल भी नहीं होंगी और इन सब पर प्रभाव पढ़ता है हमारे भारत का जो उच्चावच है या हम जल और इन सब का जो प्रभाव है वो नगरी बस्तियों के वितरन पर पड़ता है तो आईए हम बात करते हैं भारत की प्रमुख नगरी बस्तियों के विशय में तो प्रमुख रूप से 6 नगरी केंद्र या नगरी बस्तियों के विकास के जो प्रमुख छेतर हैं वो 6 मिलते हैं ह पहला जो है वो आपका उत्तर भारत का विशाल मैदान बच्चों हम बार-बार इस बात पर चर्चा कर चुके हैं कि कोई भी बस्ती का विकास जो है जहां पर समतल उपजाओ मैदान या समतल भूभाग क्रिशी के लिए उपजाओ भूमी मिलेगी जल की उपलबधता मिलती है तो वहीं पर कोई भी बस्तीयों का विकास जो है वो सबसे अधिक होता है फिर चाहे हम ग्रामिर बस्तीयों की बात करें या हम नगरी बस्तीयों की बात करें दोनों का ही विकास उस छेत्र में होगा जो हमारे भारत में हम देखते हैं उत्तर भारत का विशाल मैदान एक समत जल भुभाग है और चुकि ये नदियों के द्वारा लाई हुई जलोड मृदा से निर्वीत है इसलिए यहां पर उपजाओ भूमी भी क्रिशी के लिए बहुत अच्छी उपलब्ध होती है और साथ ही साथ हिमालय की सदावाहिनी नदियों के द्वारा यहां पर जल की परि हैं दूसरा है आपका गुजरात प्रदेश तीसरा हम बात करते हैं महाराष््त और उसका महाराष्त का जो छेत्र है है और जो साथ ही साथ आन्थ प्रदेश का जो पूर्वी भाग है फिर हम देखेंगे गुदावरी कृष्ण का डेल्टा सेare फिर दख्षिन भारत के नग तो हम इन सब में चर्चा कर लेते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे उत्तर भारत के विशाल मैदान के विशेय में ये जो नगरी करण का जो चेतर है हमने अभी बात की जैसे हिमालय के सदा प्रावाहिनी नदियां और प्रायदीपी पठार की जो नदियां है उनके द्वारा जो लाई गई जलोण मृदा से निक्षेपन से ये मैदान निर्मित है तो हम प्रमुखरूप से यदि बात करें तो आपका सतलच गंगा और ब्रह्मपुत्र है ना ये तीनों नदियों के द्वारा ये निर्मित मैदान है उत्तर भारत का जो विशाल मैदान है वो छेत्र है ये और यहीं पर हमें सबसे अधिक नगर पाये जाते हैं और हमने इनके काणों के बारे में पहले चर्चा कर ली कि जलकी उपलब्धता कि इसमें भी सबसे अधिक कहां पर मिलता है और कम मात्रय नगरी करन की कहां पर मिलेगी तो पहला है आपका कोलकाता का प्रिष्ट प्रदेर ये च्हेत्र जो है ये भी आपके फुगली और दामोदर नदियों के बेसीन वाला च्हेत्र है और बेसीन च्षेत्र अबढ़ मै और उसके साथ यह प्रमुख और द्योगिक छेत्र है जो अहां पर आपका छोटा नापूर का पठार छेत्र भी हम कह रहे हैं उसी छेत्र में यह पुरा जो भुभाग हम कह रहे हैं इसका प्रिष्ठ प्रदेश वो इस्तित है तो तीन चीजे वो गई बेसीन जो अग्जाव भूमी उपलब्ध करा रही है छोटा नापूर का छोटा नापूर पठार का छेत्र जो एक खनीज संपदा के दृष्टी कोंड से बहुत संपन्न छेत्र है और साथ ही साथ यहां पर कोलकाता का एक प्रमुख बंदरगा जो परिवहन के माध्यम से या दूसरे बाजार तक प परिवहन की महत्वपूनस हम यह कह सकते हैं कि केंद्र है जिसके कारण यह छेत्र जो है नगरी करण के दृष्टी कोंड से बहुत अधिक विक्सित है और कोलकाता के अलावा हम यहां पर देखेंगे तो प्रमुख नगर में हम देखेंगे जमशेदपूर है आसनसोल है गय है दुर्गापूर हावडा हुगली राची या डालतन गंज यह प्रमुख जो है यह इस छेत्र के नगर है कोलकाता के प्रिष्ट प्रदेश के बाद हम बात करते हैं यह उत्तर भारत के विशाल मैदान का दूसरा उपभाग है जहां पर नगरी करण हमें मिलता है वो है आ आप मध्यगंगा के छेत्र को देख पा रहे हैं यह चेत्र जो है वो आपके पटना से लेकर कानपूर तक का विश्त्रित छेत्र है और यह चेत्र नगरी करण के छेत्र में यह इसलिए अधिक विक्सित है क्योंकि यहां पर बहुत से उद्द्योग हमें देखने को मिलते ह हैं चाहे वो चीनी उद्द्योग की हम बात करें कागज उद्द्योग की बात करें सिमेंट हो गया उर्वरक हो गया कानपूर जो है जिसे हम उत्तर भारत के मैंचेस्टर के नाम से जानते हैं तो सूती वस्त्र उद्द्योग का यह भी यह प्रमुख रूप से केंद्र है नगर की हम बात करें तो देखते हैं पटना है मुझफवर पूर है मुंगेर है भागल पूर हो गया गोरक पूर है कानपूर है बारणसी और इलहाबाद यह इस छेत्र के प्रमुख नगर है फिर तीसरा हम देखते हैं गंगा का जो उपरी मैदान या हम यह कह सकते हैं उतरी गंगा बेसीन जो है यह भी नगरी करण का यहां बहुत अधिक विकास हुआ है और यह जो छेत्र है वो आपके देहरादून से दिल्ली से लेकर कानपूर और लखनों तक इस छेत्र का विस्तार हमें देखने को मिलता है यहां पर भी हम देखेंगे कि चीनी उद्योग सूत दिवस्त्र का उद्योग है यह हम दियासलाई उद्योग और रासायनी उद्योग जो है इस पूरे छेत्र में इसका संकेंद्रन जो है हमें देखने को मिलता है जिस कारण से यहां पर नगरी करण का इस तर उच्छ है और इस छेत्र के प्रमुख नगर जो है देहरादून ह होजीरी का समान यह हम उपवस्त्र से संबंधित इंजनिरिंग की हम बात करें या हम खेल से संबंधित जो सामान होते हैं ये सभी निर्माण उद्योग इस पंजाब के मैदान में इस्थित हैं या हम ये कहें कि इनका संकेंद्रन जो है वो हम इस छेत्र में देखने को मिलता है इस कारण यहाँ पर नगरी करण का विस्तार हुआ है और प्रता के बाद भारत का सबसे सुन योजित आधुनिक्तम नगर ये चंडीगर है इसके बाद लुधियाना है अम्रिच सर है फिर अंबाला हो गया फिरोजपूर हो गया या फिर हम करनाल और हिसार की बात करें तो यह इस छेत्र के प्रमुख नगर है दूसरा है आपका नगरी करन देखने को मिलता है या नगरी प्रदेश नगरी बस्तियां देखने को मिलती है और इसका प्रमुख कारण है हमको मालूम है एहमदाबाद जो है वो आपका पुर्वी भारत हम पश्यमी भारत का मैंचेस्टर इसे कह रहे हैं तो एहमदाबाद जो है वो प्रमु जिसके कारण यहां पर गुजरात में प्रमुख रूप से सूती वस्त्र उद्योग का बहुत अधिक संकेंद्रन जो है वो हुआ है और इसी कारण यहां पर हमें नगरी बस्तियां जो है अधिक देखने को मिलती हैं इसके जो प्रमुख नगर है एहमदाबाद हो गया जोच है फिर हम जामनगर या कांडला बंदरगाह की बात करें तो यह इस शेत्र के प्रमुख नगर है हां यहां पर हमें एक और विशेश बात देखने को मिलती है गुजरात में जो द्वार का है वो इस शेत्र का प्रमुख या हमें कहें भारत देश का प्रमुख तिर्थ इस्थान हैं तीसरा है आपका महाराष्ठ और पुर्वी आंध्रप्रदेश हम पहले भी बात किये हैं महाराष्ठ में जो मुंबई है वो एक प्रमुख व्यापारिक केंडर है या प्रमुख व्यापारिक नगर है हम इसे भारत की व्यापारिक राजधानी की नाम से भी जान कि मुंबई जो बंदरगाह है उसका जो प्रिष्ठ प्रदेश है मतलब हम जब महाराष्ट की बात कर रहे हैं या पुर्वी आंध्रप्रदेश की तो ये पूरा जो छेत्र है वो मुंबई बंदरगाह का प्रिष्ठ प्रदेश पढ़ता है और जिस बंदरगाह का प्रिष्ट प्रदेश के अंतरगत हम देखेंगे कि आपका नागपूर है, अमरावती, रतनागीरी, धारवाड, हैदराबाद या चान नगरों की परीधी से या पूरे चारों तरफ ये नगर जो हैं इस प्रिष्ट प्रदेश के घिरे हुए हैं, तो हम बात करेंगे इस छे प्रमुख व्यापारिक नगर भी है, यहां पर बहुत सारे अनेक प्रकार के उद्योग धंधों का विकास हुआ है, और प्रमुख नगर की यदि हम बात करें इस छेत्र की, तो नासिक है, अकोला है, या हम औरंगाबाद, एहमद नगर, पूडे, शोलापूर या कोलापू यह प्रमुख नगर हैं इस छेत्र के, फिर नेक्स्ट आता है आपका गोदावरी कृष्णा का डेल्टा प्रदेश, इस प्रदेश की हम बात करें तो चुकि यह डेल्टाई छेत्र है, तो नैचरली है कि हम फिर से बात करें कि उपजाओ भूमी डेल्टाई छेत्र में हमे उत्तम जलवायू वाला छेत्र है जिसके कारण इस छेत्र का विकास हुआ है, अब हम यह देखते हैं कि इस छेत्र में प्रमुख जो बंदरगा है वो यहां का प्रमुख नगर विशाखा पत्नम है जो एक प्रमुख बंदरगा है और ये एक नौसैनिक केंद्र भी है, इंटर पॉइंट ये पड़ता है इसके साथ ही साथ ये प्रमुख बंदरगा भी है और जब हम अन्यनगरों के विकास की बात करेंगे तो क्रिशी उत्पादों पर यहां जो और अन्यनगर इसी थें वो क्रिशी उत्पादों पर आधारीत हैं चुकि हम पहले भी चर्चा करे ये प्रसिद्ध हैं और प्रमुख नगर कौन-कौन से हैं यहां पर हम देखते हैं विजय वाड़ा है आपका मुसली पटनम है काकी नाड़ा है गुंटरू है और राज महेंद्र ये सब जो हैं वो इस छेत्र के प्रमुख नगर हैं फिर आपका नेक्स्ट आता है दक्षि तो मुकलिंद भारत के नगरी छेत्र की जब हम बात करें तो हम आप पूर्व से चिन्नई से लेकर पश्शीम तक हम बेंगलोर मतलब पूरो में चिन्नई और पशी में बैंगलोर के बीच एक रेखा खीच दें तो उसके पूरा दक्षिन का जो छेतर है वो इस छेतर के अंतरगत आता है और यहां की प्रमुख विशेष्टा है जिसके कारण यहां पर नगरी बस्तियों का या नगरों का अधिक विकास हुआ है वो है यहां पर वायू संबंधी टेलीफोन या हम रेल के डिबो की बात करें या आपके विद्यूतूप करण हो गए यह जो चमड़े के सामान है यह यहां पर प्रमुख रूप से इनका निर्माण किया जाता है हम यह कहें कि इनके निर्माण के यह केंद्र हैं जिस कारण से यह छेतर या इस छे पूरम है मदूरेई है सेलम पांडिचेरी या तूति कोरन यह प्रमुख इस छेत्र के नगर है अब हम देखते हैं मध्यवर्ती उच्च प्रदेश मध्यवर्ती उच्च प्रदेश हमको पता है प्रायदिपी पठार का यह हिस्सा है और इसे भी हम कुछ छेत्रों में प्रमुख प्रशाशनी केंद्र की रूप में विक्सित है जो आपके पहले जो रियासते हुआ करती थी राजपूतों का जो शाशन होता था पहले उसके बाद हमने जब नगरी करण पढ़ रहे थे हम उसके विकास की बात कर रहे थे प्राचीन काल से आधुनिक समय तक तो हम उसमें देखा था कि जैसे ही हर्शवर्धन की मृत्ति हुई उसके बाद राजपूतों का शाशन आ गया और उन राजपूतों की छोटी बड़ी अनेक प्रकार की उन्होंने रियासते जो है वो इस्थापीद की तो अरावली छेत्र जो है वो एक प्रशाशनी केंद्र है जो पहले रियासते हुआ करती थी उनकी राजपानिया इस छेत्र में हैं जैसे हम बात कर लेते हैं जैपूर हो गया अजमेर है चित्ट्वर है बूंदी और उदैपूर ये ऐसे ही रियासतों की राजपानिया रह चुकी हैं फिर हम इसी का दूसरा उपभाग देखते हैं जो है आपका अरावली परवत का पुर्वी छेत्र ये छेत्र जो है वो आपके नगर की जो पुर्वर्ती रियासतें थी हम यहाँ पर भी रियासत की बात कर रहे हैं मतलब पुर्वी छेत्र में जितनी भी उस समय रियासतें हुआ करती थी उनकी राजधानिया ये नगर जो ह में भी विक्सित हो चुकी हैं जिसमें हम प्रमुख रूप से बात करें तो आपका ग्वालियर जहासी इंदौर भौपाल या रतलाम जो हैं वो इसी प्रकार के प्रमुख नगरी केंद्र हैं फिर तीसरा इसका उपभाग है अरावली का पश्यमी छेत्र अरावली परवत का जो पश्यमी छेत्र है वो इसके अंतर गताता है और यहां पर भी हम फिर से कहेंगे कि ये पूरा प्राचीन जो राजपूत थे जो रियासते हुआ करती थी उनका पूरा छेत्र है ये अरावल पश्यमी छेत्र में जो रियासते हुआ करती थी उनकी जो राजधानिया थी में प्रमुख रूप से हम बात करें जोदपूर बिकानेर बाढ़मेर और नागोर यह नितने भी वह सहते हैं तर मरुस्तल 100 में हमें अ still возмож क्योंकि राजस्थान का पूरा पश्चिमी छेत्र एक विशाल मरुस्थल है। फिर हम नेक्स्ट इसके उभाग की बात करें जिसमें आपका विंध्याचल प्रदेश आता है या विंध्याचल का जो छेत्र है वो आता है और इसमें प्रमुख नगर जो हैं वो आपके जबलपूर, रिवा, कटनी और सतना इस विंध्याचल छेत्र के प्रमुख नगर तो हमने देख लिया कि पूरे भारत में जो नगरी करण की स्थिती है या जो इसके प्रमुक छेतर हैं उन पर हमने बात की अब हम देखते हैं जैसे ही किसी नगर का विकास हो रहा है या हम जब भी विकास की जो बात करते हैं तो हम कह रहे हैं कि कोई देश जितना विक्सित हो लेकिन जहां पर हमें कुछ प्लस मिल रहा है वहां मैनस भी होता है मतलब कुछ उससे होने वाले लाब हैं तो उतनी ही हानिया भी हैं तो हम बात कर लेते हैं कि नगरी करण की होने वाली हानिया या नगरी करण के बढ़ने से कौन-कौन से दुश परिनाम हमें देखने को मिलते हैं। नगरी करण के बढ़ने के साथ साथ या नगरी बस्तियां जैसे जैसे विक्सित होती जा रही हैं हम देखेंगे कि कुछ समस्याएं भी हमारे सामने और हम इने विकट समस्या कह सकते हैं ये हमारे सामने उभर कर आ रही हैं तो ये कौन-कौन सी समस्याएं हैं जिनका सामना हमे नगरी करण के कारण करना पड़ रहा है तो पहले हम देखते हैं बहुत अधिक भीडबाड गावों से लोगों का जो है नगरों की तरफ आकरशन चाहे वो रोजगार के लिए हो या मिलने वाली अच्छी सुविधाई या उच्च जीवनिस्तर की हम बात करें ये सभी कारण जो है वो ग्रामीन चेत्रों से लोगों को नगरों की तरफ आकरशित करते हैं और ये आकरशन जो है वो नगरों की जनसंख्या को बहुत अधिक हम देख रहे हैं कि इसमें लगातार वृद्धी हो रही है और इतनी अधिक भीड़ हो गई है कि लोगों के दहने के लिए ये हम ये स्थिती देखते हैं कि एक ही कमरा है और उस एक कमरे में उस घर के दस से 12 मेंबर निवास करते हैं वहाँ पर माकान भी जो है वो भी चुकी छोटे होंगे या हम कहें कि जगक के अभाव या इस्थान के अभाव के कारण छोटे-छोटे कमरे बना कर लोग जो है वो निवास करते हैं इस्थान अभाव के कारण तो बहुत अधिक भीड भाड़िया हम कहें कि ओवर क्रौडिंग की जो समस्या है वो नगरी करण के कारण बहुत अधिक विकट रूप अपना ले चुकी है फिर दूसरा हम देखते हैं आवास या हाउसीन की प्रॉबलम भी है हमने भी बात की कि जनसंख्या का बहुत अधिक दबाव बढ़ जाता है नगरों या शहरों के उपर तो छेत्र तो उतना ही है छेत्र फल में तो कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है नगरों के लेकिन उसके साथ साथ हम देखेंगे कि जो वहाँ पर आने वाले लोग हैं प्रवासी के हैं हम या ग्रामीर छेत्र से आने वाले जो लोग हैं या हम समानी शब्दों में के हैं कि लगातार नगरों की बढ़ती हुई जो जनसंख्या है उसके कारण वहाँ पर आवास की समस्या उत्पन हो गई है क्योंकि छेत्र उतना ही है लेकिन लोगों की संख्या जो है वो बढ़ गई है तो हम ने बात की थी जब सननगर की तो हम ये देख रहे थे की कोई महानगर जब वहाँ पर उसका बहुत अधी नगरी करन बढ़ गया है और समस्याएं जैसे आवास की समस्या हो गई तो उस विशेश नगर या प्रमुख नगर को छोड़ कर वहाँ उससे सटे हुए जो अन्य छोटे कजबे या नगरी ग्राम की जब हम बात करेंगे तो वहाँ पर लोगों के लिए आवास बनाए जाते हैं या निवास की जो विवस्था है वो की जाती है मतलब उस नगर का फैलाव जो है प्रमुख केंद्र या प्रमुख छेत्र से होते हुए अपने आसपास की छेत्र को वो सम्मेलित कर लेता है जैसे हम बात कर सकते हैं दिल्ली की हमने बात की थी यह हम कुलकाता हावडा की बात किये थे तो यह एक ऐसे महानगर है जहां पर आवास की जो समस्या है वो बहुत अधिक बढ़ गई है इसी के कारण हम देखेंगे कि हमें इंडिविज्वल मकान भी बहुत कम अब देखने को मिलते हैं क्योंकि स्थान का इतना भाव हो गया है और बड़ी-बड़ी बहु मंजिला इमारते जो हैं वो हमको महानगरों में देखने को मिलती है और आवासों कि बहुत सघन होने के कारण हम तो स्लम में चले जाएं या किसी ओद्योगिक छेतर से लगी हुई जो छोटी-छोटी बस्तियां होती है जहां पर कोई मजदूर वर्ग रहते हैं तो वहाँ पर तो हम आवास की यह स्थिती देखेंगे कि एकदम तंग और सकरी गलियां होती है और उसमें उससे सटे हुए आवास जो है या घर बने हुए होते हैं और हमने अभी जैसे बात की थी कि भई एक छोटे से कमरे में वही पर वो उनका बेडरूम होगा वही कीचन होगा वही ड्राइंग रूम होगा वही पर वो खाना बनाएंगे मतलब सारा काम जो है वो वहाँ पर होता है और एक ही कमरे में लगभग 10 से 12 मेंबर जो है वो निवास करते हैं तो आवास की भी जो समस्या है एक प्रमुक समस्या है नगरी बस्तियों के बढ़ने के कारण यह नगरी जनसंख्या में वृध्धी से अब नेक्स्ट हम देखते हैं बेरोजगारी भई सभी को रोजगार चाहिए और हम यह देखेंगे कि सभी का जो रुजहान है आज कल वर्तमान समय में लोगों का चुकि हमारा देश तो क्रिशी प्रधान देश है लेकिन आज का जो यूवा वर्ग है वो क्रिशी कारी नहीं करना चाहता या उससे संबंधित जो कारी है उसमें कोई इंट्रेस्ट उसको नहीं है और यही कारण है कि वो ग्रामीन छेत्र को छोड़कर नगरों की तरफ प्रवास करता है या उसकी तरफ आकरशित होता है और यह जो आकरशन है जो उसे आप नगरों में लेकर आ रहे हैं तो क्या होगा कि सभी के लिए तो रोजगार उपलब्ध नहीं हो पाएगा जनसंख्या का दबाओ बहुत अधिक बढ़ गया है लेकिन रोजगार या कार्य में उस अनुपात में वृद्धी नहीं हुई है तो ये भी एक प्रमुख जो हम कहें समस्या है कि नगरी करण के बढ़ने से बेरोजगारी की समस्या भी जो है वो बढ़ रही है फिर हम नेक्स्ट देखते हैं मलीन बस्तियां या स्लम्स जो है ये अभी वर्तमान समय में हमारे लिए एक अभिशाप के रूप में कार्य कर रहे है मतलब जितना ज़ादा अद्धयोगी करण बढ़ रहा है ये नगरी करण में जितना विस्तार हो रहा है उसके आस पस उसमें जो काम करने वाला श्रमिक वर्ग है लेबर वर्ग है वो बही पर उस चेत्र से में लगे हुए चेत्र में जुगई जोपणियां बना कर निवास करने लगते हैं और ये इनकी स्थिती बहुत खराब होती है क्योंकि वहाँ पेने के पानी की समस्या होती है सिवरेज की प्रोबलोम होती है मतलब परियावरन प्रदूशन तो होता ही है साथ ही साथ वहाँ पर बहुत ज़्यादा सटे- सटे सटे जो हैं वो जुगी जोपडियां बनाई जाती हैं और उसमें वही स्थिती की एक छोटी सी जोपड़ी के कमरे में कच्चा मकान होता है सिवरेज भी वहाँ पर पर्मानेंट उसकी व्यवस्था नहीं होती और बहुत सारे लोग जो हैं वहाँ पर एक ही कमरे में पर्शेख है क्योंकि यह हमारे पर्यावरन को तो दूशी कर ही रहा है और साथ ही साथ हम यह कहें कि हमारे आसपास का जो एन्वायरमेंट है या जो हम यह कहें कि जो उसका प्रभाव है वहाँ पर रहने वाले लोगों का जो जीवन इस्तर होता है वो एकदम निम्न होता है और वो मुख्य छेतर से एकदम कटे हुए होते हैं, सिक्षा का भाव होता है, तो उनका जीवन इस तर भी उपर उठाना या उनके जीवन इस तर को हम समानिय बनाना और सिक्षा के इस तर को बढ़ाना जिससे उनकी सोच में बदलाव हमारे लिए आज बहुत आवश्यक हो ग हम अपने रायपूर में भी आप चले जाए हम जैसे ही कोई एक सिगनल आता है तो उपर से आप देखेंगे तो आपको पुरे सिर ही सिर सब के नजर आएंगे एक सिगनल में बहुत लंबी कतार जो है वो लग जाती है यदि आप सड़कों पे कहीं पर भी ट्रैवल करने के लिए निकल जाते हैं तो दो तीन सिगनल पार हो जाते हैं फिर आपका नंबर आता है मतलब आपके नंबर आते तक फिर रैट सिगनल हो गया तो भीड इतनी हो गई है चुकि जन संख्या बढ़ रही है इसलिए वाहनों का भी दबाव या वाहनों की संख्या भी सड़कों पर लगातार बढ़ती जा रही है जिससे परिवहन की समस्या जो है वो उत्पन हो रही है हमारे नगरों की सड़कों पर ट्रैफिक का बहुत ज्यादा प्रेशर बढ़ता जा रहा है फिर हम देखते हैं उर्जा उर्जा भी एक प्रमुख समस्या है मतलब जितनी भी जनसंख् प्रेशर भी है उन्हें इलेक्ट्रिसिटी उपलब्ध कराना हमारे लिए हमारी आवश्चक्ता है और हम देखेंगे कि जो अधिकतर महानगर हैं आज कल जो नगर और महानगर देखने को मिलेंगे वहां पर पावर कट की इस्थिती जो है वो देखने को मिलती है क्योंकि बहुत सेफ करते हुए चलना है यह आगे आने वाली पीड़ी के लिए बचाते हुए चलना है और यह हमारे लिए सिमीत मात्रा में उपलब्ध है और इसी का परिनाम जो है वो हम अधिकतर शहरों या नगरों में पावर कट के रूप में देखते हैं और विशेश कर गर्मियो का जब मौसम होता है तब तो हम देखते हैं कि पूरी दो पहर भर लाइट नहीं है पावर कट की प्रॉब्लम होती है फिर है जल की समस्या जल भी उपलब्ध कराना चुकि जनसंख्या बढ़ रही है तो उतनी जनसंख्या को हर तरह की सुविधाएं जो हैं वो हमें की आवशक्ता है पीने के लिए भी है नहाने के लिए मतलब हमारी रोजमर्रा की जो आवशक्ता है उसकी पूर्ती करने के लिए भी हमें जल की आवशक्ता है अगर हम बात करें जो हमारे चार महानगर हैं दिल्ली मुंबई कोलकाता और चेन्नई तो ये जो चारों महानगर इसमें हम जल की मांग और उसकी आपूर्ती का अनुपात या रेशियो देखें, तो हम देखेंगे कि इसमें 10 से 20 प्रतिशत तक का हमें अंतर पाया जाता है मांग में और आपूर्ती के बीज में, तो जल भी एक विकट समस्या है, फिर सिवरेज, सिवरेज हमने बात की थी कि लगातार जनसंख्या का बढ़ता दबाओ और ओद्योगी करण के बढ़ते प्रभाव के कारण जो स्लम है वो आज के नगर की प्रमुख समस्या हम यह कहें कि अभिशाप के रूप में बनता जा रहा है और प्रमुख रूप से उन छेत्रों में सिवरेज की समस्या तो होती जिनका मेंटरररन नहीं किया गया है तो इतनी सारी जो जनसंख्या है बहुत मतलब हम यह देखेंगे कि सिवरेज जो हमारे लिए एक बहुत बड़ी समस्या वर्तमान में बन रही है जिसके कारण हमारा एन्वायरमेंट जो है वो परिया वरण जो है पूरी तरह प्रशित हो रहा है फिर हम नेक्स्ट देखते हैं अपसिस्ट जो पदार्थ हैं उनका निराकरण कैसे किया जाए है जितने भी वेस्टेज वेस्ट मटेरियल निकल रहे हैं उनकी भी एक प्रमुख समस्या है नगरों में इसके साथ साथ जितना हम विकास करते जा रहे हैं उत बेरोजगारी है रोजगार का अभाव जनसंख्या के बढ़ते दबाव के कारण साथ ही साथ हम देखेंगे प्रतिसपरधा कॉम्पिटिशन बहुत जादा बढ़ गया है और साथ ही जो हमारी भोक्तावादी सोच है हमें आपस में समभाव या सहकारिता की जो भावना है उ तो नगरों में होने वाले अपराध को बढ़ावा दे रहा है इसके बाद हम देखते हैं परियावरनी प्रदूशन एक प्रमुक समस्या है जो आज हमारे सामने ग्लोबल वार्मिंग के रूप में नजर आ रहा है और इसका और आगामी जो दुश्परिणाम है कि समुद्र का बढ़ता हुआ जलिस्तर जलवायू में परिवर्तन ये प्रमुक समस्याएं हैं जिस पर यदि हमने अभी से विचार करके इसका निराकरण नहीं किया तो ये हमारे लिए आगे चलकर एक बहुत बड़ा हमारे विकाश के रूप में हमें अभिशाप के रूप में सामने आ सकता है क्योंकि परियावनी प्रधूशन सडकों पर बढ़ता ट्रैफिक वहानों से निकलने वाला जो धुँआ हैं अलग-नलग कल कारखानों से Audiencemaudievich निकलने वाला जो धुवा हैं ये सब जो हैं वायू प्रधूशन तो करते ही हैं साथ ही साथ धुनी प्रधूशन भी हमारे नगरों की एक प्रमुक समस्या है और ये सारी समस्याएं जो हैं हम निश्टित रूप से विकास करें नगरी करणं के माध्यम से और दोगी करणं के माध्यम से लेकिन इस विकास की गति के साथ साथ हमें अपने परियावरन को साथ लेकर चलना है और हमें वो हर कोशिश करनी है जिससे हम अपने परियावरन को सेफ सुरक्षित रख पाएं और आपसी संभाव से सद्भावना से हम विकास की गति को प्राप्त कर पाएं तभी हमारा जो न